नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने प्लेटपॉर्म पर एक बहुत बड़ी खुसकबरी के साथ आप सभी के समक्षा हाजिर हूँ लेकिन उनमें उस खुसकबरी को लेकर के यूपी ट्रफल एसी के द्वारा एनम के बारे मैं मैंने बताया था कि बहुत प्रिक्षा आपने दी है ध्यां से सुनेrau अगर आपने प्रिक्षा दी हुई है और अप एनम की परिक्षा के लिए जो आपके आप से मांगी गई हैं सबसे पहले उस पर चर्शा करते हैं यह विज्यापन आपका अभी अभी जारी हुआ है यूपी ट्रपल सी वेबसाइट से आप राप्त कर सकते हैं या टेलिग्राम पर एक सप्लस से जोड़ जाएं वहाँ पर आपको दे दिया जाएगा यह जो advertisement है यह आपका कब से सुरू होगा कब से सारी शीजे प्रारब हो रहेगे 15-12 से और अंतिम जो आपकी तिति है वो 5-1 है ठीके 5 जनवरी अंतिम तिति है आबेदन में संसोधन की जो अंतिम तिति है वो 12 जनवरी है 15 दिसंबर से फार्म भड़ जाने आपके सुरू हो ज और 12 तारीक तक आप अपने फार्म में कोई भी संसोधन कर सकते हैं इसने लिखा है सबसे पहले कि उप्रोक्त विज्यापन के सापेक शावेदन वह फीज जमा करने की अंतिम तिति पांच तारीक है और अगर इस तितिके बाद आप कुछ भी करते हैं तो आपका आवेदन स क्या है, qualifications क्या है, सभी पर बहुत detail में हम लोग चक्षा करेंगे, यहाँ पर क्या गहरा, यह जो स्वास कारीकरता आपकी भरती है, महिला, केवल female की vacancy है, मुखी पर इक्षा होनी है, इसके लिए sword listing कैसे होगा, कौन से अभरती, सारे अभरती आपके form भरेंगे, जिरों ने PT का अगर आपने paper दिया है, तभी apply कर पाएंगे, ध्यान रखेगा, भीना PT वाले इसमें apply नहीं कर सकते हैं, ठीक है, तो PT में जो score है आपका, उसके आधार पर आपको sword list किया जाएगा, और केवल वहीं अभरती online आवेदन कर सकते हैं, जो PT परिक्षा में समलित हुए हैं, अब online आवेदन आप करेंगे कहां से, वो सारी चीज़े online आवेदन आपकी website से www.gov.in के माद्यम से होनी है, इसमें क्या-क्या चीज़े करनी है, वो सब कुछ आप वहां से देख लेंगे, qualifications और इन सब के बारे में आईए बात करते हैं कि क्या चीज़ें कैसे कैसे आपकी login करना है, जो PT का आपका registration number है, उसी PT के registration number से आपका login होगा, ये ध्यान लखेगा, वहां दो विकल्ब दिये हैं, फिर उसमें आपको क्या करना है, personal details डालनी है, PT को लेकर के registration number जंगती थी, जो PT में आपने डाला है, वहीं चीज़े, यहां पर आपको डालनी है, सारी OTP आप डालेंगे, तब आपका login होगा, form भरने के लिए, ठीक है, अब इसमें अबेदन के लिए क्या करना है, अबेदन जो आपने 2021 PT के form में detail डाली है, वहीं चीज़े डालनी है, सब कुछ होई करना है, कोई भी उसमें changes नहीं देने है, और हो सकता, जैसे आप डालोगे व 25 रुपीज आपको pay करना है, वो आप online कर सकते हैं सीधा, या बैंक के मदम से भी कर सकते हैं, यस भी यह वगेरा, जो आप जैसा सुवधा जनक समझें, हम बात करते हैं कि इसमें आप से qualifications क्या आप मांगी गई है, ठीक है, क्या क्या चीज़े है, पद कितने हैं, आईए उन पर बात करते हैं, जो सुलक है fee है, 25 रुपे जननल के लिए है, ठीक है, और OBC के लिए भी 25 है, सभी के लिए 25 रुपे जो है fee रखे गई है, तो 25 रुपे उतना ज्यादा नहीं है, आरक्षान इसमें भी है, जब हम बात करते हैं कि आप फी final submit करेंगे, उसी के बाद आपको सारी चीजें जो है, इसका वो कर सकते हैं, कितनी वेकेंसी है, आईए देखते हैं, वेकेंसी में वही है सबसे पहले महानिदेशक परिवार कल्याण उत्तर प्रदेश लखनों, ये एक विभाग है, इस विभाग में पदनाम क्या है, किस पोश्ट के लिए वेकेंसी है, पास्त कारिकरता, ये जो बेतन मान है, पे ग्रेड है, ये 21,000, ठीके, कुछ से सुर्वात हुई है, और आपका लगबग 69,100, ठीके, लेबल 3 मैटरिक्स का बेतन, अच्छा का सब बेतन हो गया, आयू कितनी है, 1 जुलाई 2021 से आपकी आयू गढ़ना करेगा, अगर 1 जुला 866 सीटे है, वही OVC के लिए जब हम बात करते हैं, ठीके, अनुसूची जायत के लिए बात करते हैं, तो 1346 आपके पद है, और अनुसूची जंजात के लिए जब हम बात करते हैं, तो 420 पद आपके EST के लिए है, OVC के लिए सीटे आपकी 1680 सीटे हैं, OVC के लिए, ठीके और जो EWS के लिए है EWS में अगर आप आते हैं तो 921 पद EWS वालों के लिए है और कुल पद 9212 है कुल पदों की अगर बात करें तो 9212 पद आपके इसके लिए आये है यानि अच्छी खासी फेकंसी अगर आपने PT दिया है और आपके पास यह कोर से तो आपके लिए बहुत ही अच्छा मौका है बहुत ही सुनेरा मौका है इसमें जब हम बात करते हैं यह जो रिक्तियां है इन रिक्तियों में आपके आरक्षन भी दिये गया है आरक्षन में वह लोग जो 77 संग्राम सेनानी के आसरित हैं उनके लिये 184 पद है, अच्छे खासे पद ये भी है, विकलांग के लिए आपकी सीटे नहीं है, और महिला के लिए पूरा का पूरा पद ही महिला का है, तेक केवल महिलाय अपलाई कर सकती है तो पूरे पद इसमें महिलाओं के लिए यह है और अन जो सैनिनियोजित या भूत पूर सैनिक हैं उनके लिए भी 480 पद इसमें समाय उजित किये गए है बेकेंसी बहुत अच्छी है, सारी चीजें इसमें जेसी साब से दी है आईए बात करते हैं इसमें qualifications क्या रहेगी सेक्षिक आहर्ता क्या होगी तो जब हम सेक्षिक आहर्ता की बात करते हैं तो इसमें जो स्वास्थकारीक आहर्ता महिला हैं इनके लिए आपको क्या-क्या चाहिए देखे अभ्यरती ने माध्मिक सिक्षा परिशद उत्तर प्रदेश की इंटरमीडियेट परिशा या उसके समकच सरकार द्वारा मानिता प्राप्त कोई परिशा उत्तरेण को हो यानि 12 आपका उत्तरेण होना चाहिए दूसरी चीत भा महिने का आपका प्रसूत से संबंदित वो भी होना चाहिए आप ट्रेनिंग ली हुई हो ठीक है डेड़ साल का कोर्स या दो साल का दो तरीके के कोर्स होते हैं अगर आपने छे महिने की ट्रेनिंग भी पूरी कर रखी है आपके पास ये सर्टिफिकेट है तो आप 12 के साथ इसको क्या कर सकते हैं apply कर सकते है 12 होना चाहिए और A&M का अगर आपने course कर रखा है तो चाहे ह्लेड साल माला में अपका on प्रसूत से संबंदित 6 महिन के जो ट्रेनिंग पिरियेड होती है वो involve होना चाहिए ठीक है अन्य चीज़ें क्या है जब किसी के नबर बराबर हों तो जिसने आपका जो है यंसी सी कर रखा है बी ग्रेट जिसके पास सर्टिफिकेट है यंसी सी का और या फिर जो प्रदेश से यह सार तो बाते बहुत बाद में आती है इसका कोई मिनलब भी नहीं होता है तो बहुत बड़ी बात है आयू सीमा के लिए उस केलेंडर वर्स य जदन नहीं होनी चाहिए तो आप इन सभी के लिए इलेजबिल है इसमें जो अनुसूचित जातियां है जन जातियां है ऐसे अनिसरेडिया है उन सभी को आपकी छूट भी दी गई है जितना इससे पहले पास साल आपका चलता रहा है उस अनुसार सभी को छूट भी दी बताया जब इसमें बात करते हैं कि चैन का आधार कैसे होगा रिटेन आपका एक्जाम होना है स्लेबस इसका पहले आया था मैंने उसको स्लेबस को एक वीडियो में बताया था ठीक है इसके कोर्से के लिए अगर आप लोग तयारी कर रहें तो नीचे कमेंट वॉक्स में आप कमेंट करिएगा इसके कोर्से उपलब धकरायज जाएंगे जो जो लोग तयारी कर रहें आपको तयारी करनी है मेंस की जितना आपका पाटक्रम दिया गया है वो पाटक्रम के लिए संसान के द्वारा कोर्स चलाएगा आप सारे लोग नीचे कमेंट करते चले जाएं ठीक ह पूरस और महिला जो आपर जो है राजपत्रिच सेवा नेमाली 18-2018 के भाग 5 भरती की प्रक्रिया के नियम 15 के अनुसार स्वास्तकारिकरता पूरस और स्वास्तकारिकरता महिला के पदों पर सीधी भरती समय समा पर यथा संसोधित उत्तरप्रदेश समूगा के पदों पर कांट्रेक बेसिस पर आपके कारी कर रहे थे अधिक्तम 15 अंकों का आपको क्या मिलेगा वहां अधिदीन आपको अधिमानी अंक दिये जाएंगे तो जो लोग कांट्रेक बेसिस पर इस सबे काम कर रहे थे उनके लिए एक बड़ी खुसकबरी है अगर आपने पीटी दिया है ठीक है यानि 15 नंबर आपके अधिमानी अहिरता दी जाएगी जो लोग कांट्रेक बेसिस पर काम कर रही थी ठीक है बहुत अच्छी खबर है वाकई यह चीज फिर हम इसमें बात करते हैं सेक्षी गारता हो गई एलिजबिल्टी हो गई कितने सवाल आप से पूछे नहीं है वहार पर आपकी और 120 मिनिट का आपके सवसवाल होते हैं पाटकरम के लिए आप पूरानी वीडियो देख सकते हैं या परिक्षा प्लस का टेलीग्राम चैनल जोइन कर लेजए उस पर यह पूरी पीडियो डाल दी जाएगी वहां से आप लोग पीडियो प्राप् के जंकरी ले सकते हैं संस्थांग के इस दोनों नंबर पर आप कॉल या वाट्सप के मादम से जंकरी पूछ सकते हैं इन दोनों नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं या नीचे कमेंट बाक्स में आप जो है ज़रूर एक बार यह डालिए कि मुझे सरकोर्स जोइन करना है इसकी प्रक्रिया के है वहाँ पर आपको बता दी जाएगे या आप संस्थांग के नंबर पर कॉल कर लें इसकी पीडियाप के लिए अनी अपडेट के लिए परिक्षा प्लस का टेलिग्राम चैनल जरूर जोइन कर लेजी और चैनल को आप सब्सक्राइब कर लेजे इससे आगे को भी जंकरी पाने के लिए सवी का बहुत बहुत धन्यवाद